यूट्यूब चैनल पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, MCC ने इंफॉर्मेशन बुलेटिन जारी कर दिया है 2024 की Counseling के लिए। इस इंफॉर्मेशन बुलेटिन में इंफॉर्मेशन होती है कि Counseling के रूल्स क्या होंगे। तो 2023 में जो Counseling हुई थी उससे अभी इस 2024 में क्या चेंजेस हुए हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा, और इसमें इंफॉर्मेशन बुलेटिन में जो प्रोसीजर दिया गया है वो भी मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा। तो यहाँ दो चेंजेस हुए हैं 2023 से 2024 की Counseling के अंदर। तो पहला सबसे बड़ा चेंजेस ये हुआ है कि अगर आप second राउंड रिपोर्ट कर लेते हैं तो उसके बाद उसको रिजाइन नहीं कर सकते। इसमें second राउंड के इंस्ट्रक्शंस में ये लिखा हुआ है, report to allotted institute, complete admission formalities, और ब्रैकेट में लिखा है can upgrade but can not resign. यानी कि second राउंड से थर्ड राउंड में अपग्रेड तो कर सकते हैं लेकिन रिजाइन नहीं कर सकते। एक बार आपने second राउंड ज्वाइन कर लिया उसके बाद में रिजाइन नहीं कर सकते। ये 2023 के इंफॉर्मेशन बुलेटिन के यहाँ नोट 2 में लिखा गया था कि अगर किसी कैंडिडेट ने first round में seat ज्वाइन कर ली है और second राउंड में उसकी seat अपग्रेड नहीं होती है और वो first round वाली seat पर ज्वाइन नहीं करना चाहता है, आ, वो उस seat पर रहना नहीं चाहता है क्योंकि ऑलरेडी ज्वाइन तो है, उसको वो रखना नहीं चाहता है, तो वो एग्जिट ले सकता है, उसकी सिक्योरिटी मनी तो फॉरफिट हो जाएगी लेकिन वो रिजाइन कर सकता है उस seat को। ये रिजल्ट अनाउंस के दो दिन बाद, second राउंड के रिजल्ट अनाउंस के दो दिन बाद तक इस seat को रिजाइन कर सकता है। लेकिन जो 2024 का इंफॉर्मेशन बुलेटिन है उसके अंदर ऐसा कुछ भी नहीं लिखा हुआ, इसमें नोट 1 ही दिया गया है, नोट 2 इसमें दिया नहीं गया। तो इससे जो यहाँ पर फ्लो चार्ट में दिखाया गया है उससे ये भी साफ हो गया है यहाँ कि अगर किसी कैंडिडेट ने second राउंड में ज्वाइन कर लिया उसके बाद वो रिजाइन नहीं कर सकता है। तो एक तो बड़ा चेंजेस ये है कि second राउंड के ज्वाइन कैंडिडेट रिजाइन नहीं कर सकते। हालाँकि Counseling के चलते चलते भी कुछ रूल्स में चेंज हो सकता है इस प्रकार के रूल्स में। तो अगर ये चेंज हुआ इस प्रकार का रूल और अगर इन कैंडिडेट्स को मौका दिया seat रिजाइन के लिए तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। second राउंड के ज्वाइंट कैंडिडेट को अगर बाद में मौका दिया जाता है रिजाइन के लिए तो हम आपको बता देंगे। ये उस समय पता लगेगा जब second राउंड का रिजल्ट आ चुका होगा। उस समय अगर इसमें कुछ चेंजेज हुआ तो MCC की तरफ से पब्लिक नोटिस द्वारा ये बता दिया जाता है इस प्रकार के। अब इसमें जो दूसरा चेंजेज है वो एक नॉर्मली सी चेंज है। वो चेंज ये है कि 2023 तक जैसे ही रिजल्ट आ जाता था MCC का, उसके बाद हमें डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते थे, लेकिन इस बार ऐसा इंफॉर्मेशन बुलेटिन में कुछ भी नहीं लिखा हुआ है कि रिजल्ट आने के बाद में डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। ये मैं आपको 2023 का इंफॉर्मेशन बुलेटिन दिखा देता हूं। इसके पॉइंट नंबर ई पर लिखा हुआ है uploading of essential certificate after declaration of result, लेकिन 2024 के इंफॉर्मेशन बुलेटिन में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा गया है। तो इससे ये जाहिर होता है कि अभी डॉक्यूमेंट्स अपलोड की आवश्यकता नहीं है MCC के पोर्टल पर किसी भी राउंड का रिजल्ट आने के बाद में।
अगर इसमें कुछ चेंज हुआ, अगर आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना असेंशियल हुआ तो हम आपको बता देंगे। वैसे लिंक दिया जाता है डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए, अगर जरूरी है तो हम आपको बता देंगे, अदरवाइज ऐसा इसमें कुछ लिखा नहीं है इंफॉर्मेशन बुलेटिन में। एक इस इंफॉर्मेशन बुलेटिन में जो एलिजिबिलिटी है वो भी लिखी गई है। वो जो एनटीए के इंफॉर्मेशन बुलेटिन में एलिजिबिलिटी थी वही एलिजिबिलिटी इस बार लिखी है MCC ने। उसमें यह है कि जो जनरल ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं उनको 50% मार्क्स चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में एग्रीगेट मार्क्स, इंग्लिश में पास हुआ होना चाहिए। और जो एससी एसटी कैटेगरी से हैं, ओबीसी कैटेगरी से हैं, उनको 40% मार्क्स की यहाँ रिक्वायर है। तो इस प्रकार का ही नोटिस दिया। हालांकि AIIMS का अलग क्राइटेरिया है, उसका मैं वीडियो अलग से बना चुका हूँ। उनका 60% है, यहाँ 50% है। तो AIIMS का आप देख सकते हैं क्या उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, मैंने इसके बारे में वीडियो बना दिया है। तो ये इनिशियली चेंजेस हुए हैं इसमें, जो इंफॉर्मेशन बुलेटिन 2024 का जारी किया है MCC ने, इतना ही इसमें चेंज हुआ है और बाकी कहीं चेंज नहीं है। Counseling रूल वो 2023 में थे, वैसे ही Counseling रूल इस बार भी हैं। अब मैं आपको बता देता हूं, ये जो Counseling का प्रोसेस है, इस बार MCC ने पहली बार यूजी के लिए ऐसा फ्लो चार्ट दिया है। हालांकि पीजी के लिए पहले भी दिया जाता था इस प्रकार का फ्लो चार्ट, लेकिन यूजी के लिए भी इस प्रकार इस बार ये फ्लो चार्ट दिया गया है। इससे एक बार हम समझते हैं इसके रूल्स। रूल्स वही हैं जो पहले 2023 में थे, बस second राउंड के बाद आप seat को रिजाइन नहीं कर सकते, ये ही इसमें चेंजिंग है। तो सबसे पहले आपको first round का registration करना है। registration में आपकी fees है उसका पेमेंट करना है, सिक्योरिटी डिपॉजिट का आपने पेमेंट करना है। मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि government की कंडीशन में जो जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं उनके इलेवन थाउजेंड रुपीज डिपॉजिट होंगे, उसमें वन थाउजेंड registration fees है और टेन थाउजेंड सिक्योरिटी डिपॉजिट है जो रिफंडेबल है, आपको वापस मिल जाएगा कॉलेज मिलने की कंडीशन में भी और कॉलेज नहीं मिलने की कंडीशन में, अगर आपकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट नहीं होती है तो। इसके बाद में ओबीसी, एससी, एसटी ये जो कैंडिडेट्स हैं इनके लिए government की कंडीशन में five thousand five hundred rupees deposit होते हैं, उसमें five hundred rupees registration charges है और five thousand rupees security money है, वो आपको बाद में मिल जाएगी। कॉलेज अलॉट हो तब भी मिल जाएगी, नहीं होगी तब भी मिल जाएगी, अगर आपकी, आपका अमाउंट फॉरफीचर नहीं होता है तो। अब जो डीम्ड के कैंडिडेट्स हैं उनका registration fees पांच हजार रुपए है और सिक्योरिटी मनी दो लाख है, यानी कि जो डीम्ड में admission लेना चाहते हैं और government कॉलेज में भी लेना चाहते हैं, डीम्ड प्लस government दोनों में लेना चाहते हैं, तो उनको दो लाख पांच हजार रुपए डिपॉजिट करने पड़ेंगे। दो लाख इसमें सिक्योरिटी fees है जो रिफंडेबल है। अगर आपकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट नहीं होती है तो आपको दो लाख रुपए कॉलेज मिलने की कंडीशन भी, भी मिल जाएंगे और नहीं मिलने की कंडीशन में भी मिल जाएंगे। तो ये जब आप registration करेंगे तब उसके साथ ही आपको registration fees plus security money deposit करनी होगी। अब first round का seat अलॉटमेंट होगा। अब seat अलॉटमेंट में दो ही कंडीशन होती है, या तो किसी कैंडिडेट को seat अलॉट होती है या फिर seat अलॉट नहीं होती है। तो अगर किसी कैंडिडेट को seat अलॉट नहीं होती है तो वो second राउंड में जाएगा, second राउंड के लिए वो एलिजिबल है। जो चॉइस फिल की है उसमें अगर उसको seat अलॉट नहीं होती है तो वो second राउंड में जाएगा। इसके बाद अगर किसी कैंडिडेट को seat अलॉट हो जाती है तो यहाँ पर भी उसके दो ऑप्शन है अलॉट होने के बाद। अगर वो ज्वाइन करना चाहता है तो कॉलेज में जाके सारी उसको admission फॉर्मेलिटीज पूरी करनी होगी, यानी कि वहाँ fees डिपॉजिट करना है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वहाँ पर डिपॉजिट करना है। तो उस कंडीशन में वो कॉलेज में जाकर के डिपॉजिट कर सकता है, admission ले सकता है वहाँ पर। अब admission लेते समय उसे एक फॉर्म फिल करवाया जाएगा अपग्रेडेशन का कि क्या वो इस seat से संतुष्ट है। अगर वो संतुष्ट है तो उसमें वो अपग्रेडेशन के लिए ऑप्शन नो देगा और उसकी Counseling यहीं एंड हो जाएगी, वो MCC में आगे के राउंड के लिए एलिजिबल नहीं है। अगर वो अपग्रेडेशन के लिए यस देता है तो वो आगे वाले राउंड्स में अपग्रेड करवा सकता है, वो second राउंड में भी अपग्रेड करवा सकता है और थर्ड राउंड में भी अपग्रेड करवा सकता है। तो अगर वो नो का, इसमें दूसरा ऑप्शन ये है कि अगर कोई कैंडिडेट admission नहीं लेना चाहता है तो वो यहाँ फ्री एग्जिट भी कर सकता है, यानी कि अगर उसको कॉलेज अलॉट होगी, वो कॉलेज में जाना नहीं चाहता है तो उसका कोई नुकसान नहीं है, वो second राउंड में पार्टिसिपेट कर सकता है। तो ये तो है first round की कंडीशन। अब हम second राउंड की कंडीशन देखते हैं। तो second राउंड में वो कैंडिडेट एलिजिबल होंगे। एक तो second राउंड में फ्रेश कैंडिडेट जिन्होंने अभी तक registration नहीं किया है first round में, वो second राउंड में registration करके इस Counseling में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। दूसरे वो कैंडिडेट जिन्होंने, जिनको seat तो मिल गई थी लेकिन उन्होंने फ्री एग्जिट का ऑप्शन लिया था, यानी कि कहीं ज्वाइन नहीं किया था, वो second राउंड में यहाँ पार्टिसिपेट करेंगे। तीसरे वो कैंडिडेट जिनको first round में कोई seat नहीं मिली थी, वो कैंडिडेट यहाँ पार्टिसिपेट करेंगे। तो तीन यहाँ कैंडिडेट्स यहाँ पार्टिसिपेट करेंगे। अगर किसी ने first round में registration कर रखा है, उनको second राउंड में registration करने की आवश्यकता नहीं है यहाँ पर। उसके बाद में जैसे ये registration कंप्लीट हो जाता है फ्रेश कैंडिडेट का, उसके बाद चॉइस फिल की जाएँगी। first round वाली चॉइस फिल यहाँ नील हो जाती है, यहाँ पर कोई चॉइस नहीं रहती। सभी कैंडिडेट को जो पार्टिसिपेट करना चाहते हैं second राउंड में, उनको फिर से चॉइस फिल करनी होगी। second राउंड में चॉइस फिल करने के बाद में second राउंड का रिजल्ट आ जाएगा और रिजल्ट आने के बाद में दो ही कंडीशन होती है कि seat अलॉट होना और seat नहीं अलॉट होना। अगर जिन कैंडिडेट को seat अलॉट नहीं हुई है वो थर्ड राउंड में जा सकते हैं, कोई थर्ड राउंड में जाने के बाद में वो फिर से चॉइस फिल करेंगे, तो वो कैंडिडेट तो थर्ड राउंड में चले जाएँगे। अब जिनको seat अलॉट हो गई उनके पास भी दो ऑप्शन है। seat अलॉट हो गई और वो कॉलेज ज्वाइन करना चाहते हैं, जिन कैंडिडेट को seat अलॉट होगी और वो कॉलेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो कॉलेज में जाकर के सारी admission फॉर्मेलिटीज वो पूरी करेंगे और first round की तरह ही वहाँ पर भी अपग्रेडेशन का ऑप्शन देंगे। अगर वो अपग्रेडेशन ऑप्शन नो सेलेक्ट करते हैं तो उसी कॉलेज में उनका admission रहेगा, वहीं स्टडी करेंगे, आगे की राउंड की Counseling के लिए वो एलिजिबल नहीं होंगे। अगर अपग्रेडेशन यस करते हैं तो वो थर्ड राउंड में अपग्रेडेशन के लिए चले जाएँगे, यानी कि ये seat तो उनके हाथ में रहेगी ही, उसके बाद में वो थर्ड राउंड में अपग्रेड ले सकते हैं। यहाँ पर दूसरी कंडीशन ये है कि seat अलॉट हो गई कैंडिडेट को second राउंड में, लेकिन वो ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं, तो ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं तो उनकी सिक्योरिटी मनी तो फॉरफिट हो जाएगी, लेकिन उनको और कोई नुकसान नहीं है सिक्योरिटी मनी के अलावा। लेकिन उनको थर्ड राउंड में फिर से registration करना होगा, फिर से सिक्योरिटी डिपॉजिट करनी होगी वहाँ।
और फिर वो थर्ड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये थर्ड राउंड का शेड्यूल है इसमें, ये सॉरी second राउंड की कंडीशन है इसमें। अब इसमें एक चीज यहाँ ये भी है कि अगर आप second राउंड ज्वाइन कर लेते हैं तो उसके बाद में उसको अपग्रेड तो कर सकते हैं लेकिन रिजाइन नहीं कर सकते, ये कंडीशन इस बार जोड़ी है इन्होंने। अब थर्ड राउंड की देखते हैं तो थर्ड राउंड में वो कैंडिडेट पार्टिसिपेट करेंगे जिन कैंडिडेट ने पहले कभी registration नहीं किया है, दूसरे वो कैंडिडेट जिनको seat अलॉट नहीं हुई है, तीसरे वो कैंडिडेट जिन्होंने अपनी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट करवा ली है, तो नया सिक्योरिटी मनी यहाँ फिल करके नया registration करके फिर से वो यहाँ पार्टिसिपेट कर सकते हैं। फिर से यहाँ चॉइस फिल करेंगे क्योंकि फर्स्ट और second राउंड की चॉइस फिल यहाँ नील हो जाती है, नल हो जाती है, यहाँ पर आगे उनके लिए कोई ऑप्शन नहीं, फिर से चॉइस फिल करनी है, फ्रेश चॉइस फिल हर एक कैंडिडेट को यहाँ पर करनी होती है। इसके बाद में थर्ड राउंड का अलॉटमेंट होगा। अलॉटमेंट में वही दो कंडीशन होती है, या तो आपको seat अलॉट होगी या seat नहीं अलॉट होगी। अगर seat अलॉट नहीं होती है तो आप सीधे stray vacancy round में जाएंगे, वहां आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर आपको seat अलॉट हो जाती है और उसमें आप ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं तो आपकी सिक्योरिटी मनी तो फॉरफिट हो ही जाएगी, इसके साथ साथ आप आगे की Counseling यानी स्ट्रे राउंड में आप पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। आप हालांकि स्टेट में तो पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उन स्टेट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं जिनकी कंडीशन ये रहती है कि अगर आपको ऑल इंडिया के थर्ड राउंड में seat मिल गई है तो हमारे स्टेट में आप seat ले सकते हैं। लेकिन कुछ स्टेट ऐसे हैं जो ये कंडीशन देते हैं कि अगर आपको ऑल इंडिया के थर्ड राउंड में कोई seat अलॉट होगी या किसी राउंड में भी, कुछ स्टेट ऐसे भी हैं जो ये भी बोलते हैं कि किसी भी राउंड में अगर seat अलॉट हो गई तो वो स्टेट के थर्ड राउंड में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, स्टेट में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। तो आपके स्टेट में आप देख सकते हैं कि कौन से स्टेट है आपका और वहां कंडीशन क्या है। अब तीसरे राउंड में आप अगर यहाँ seat ज्वाइन नहीं करते तो आपकी सिक्योरिटी मनी तो फॉरफिट हो ही जाएगी, उसके साथ साथ आप stray vacancy round में भी पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप तीसरे राउंड में आपको कॉलेज मिल गई और आप उसको ज्वाइन कर लेते हैं तो ज्वाइन करने के बाद उसको रिजाइन नहीं कर सकते। अगर फिर भी आप रिजाइन करते हैं तो आपकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी यहाँ पर। और अपग्रेड का यहाँ तीसरे राउंड में कोई ऑप्शन नहीं है। first round में अपग्रेड का ऑप्शन है, फर्स्ट से second में अपग्रेड करवा सकते हैं, second से थर्ड में अपग्रेड करवा सकते हैं, लेकिन थर्ड राउंड के बाद में अपग्रेड का कोई ऑप्शन नहीं है, स्ट्रे में कोई अपग्रेड नहीं होता है थर्ड राउंड से। तो ये कंडीशन है यहाँ पर। एक कंडीशन ये होती है कि अगर किसी कैंडिडेट को seat अपग्रेड हो जाती है, जैसे फर्स्ट से second में अपग्रेड हो गई या second से थर्ड में अपग्रेड हो गई, तो रूल ये है कि जो उनकी ज्वाइंट seat है उस seat पर वहां रिजाइन देना होगा, उस कॉलेज में आपको जाना पड़ेगा जहां ज्वाइन किया है वहां पर रिजाइन देना होगा, अपने डॉक्यूमेंट्स लेने होंगे, fees लेनी होगी और फिर जो आपकी अपग्रेडेड अलॉटेड कॉलेज है उसमें जाकर के आपको ज्वाइन करना होगा। तो ये कंडीशन है राउंड थ्री की। अब राउंड फोर जो होता है स्ट्रे राउंड होता है, इसमें फ्रेश registration करना है और फ्रेश ही चॉइस फिल करनी है। चॉइस फिल हर एक राउंड में फ्रेश चॉइस फिल करनी है और फ्रेश registration उन कैंडिडेट के लिए है जिन्होंने अभी तक registration नहीं किया है। अगर पहले registration किया है, seat नहीं मिली है उनको, तो वो कैंडिडेट यहाँ registration करने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे कैंडिडेट जिनको थर्ड राउंड में एक बार इस बात को आप फिर से सुनना, ऐसे कैंडिडेट जिनको थर्ड राउंड में seat अलॉट हो गई है वो स्ट्रे में नहीं आ सकते, लेकिन जिनको seat अलॉट हो गई है second राउंड या first round में, सॉरी second राउंड में, वो यहाँ स्ट्रे राउंड के लिए दोबारा से registration करके सिक्योरिटी fees डिपॉजिट करके पार्टिसिपेट कर सकते हैं। first round वाले तो ऑलरेडी पार्टिसिपेट करेंगे, उनको fees वगैरह डिपॉजिट करने की जरूरत नहीं है। तो ये फर्स्ट और थर्ड और second के मैंने रूल बता दिए, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफी स्टूडेंट को इनमें कंफ्यूज होता है। पिछली बार भी ऐसा हुआ था, हमने इसके बारे में वीडियो बना के बता दिया था कि जो कैंडिडेट second राउंड में ज्वाइन नहीं करते हैं seat अलॉट होने के बाद में, वो स्ट्रे राउंड में फिर से सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करके registration करके पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन उनको थर्ड राउंड में कोई seat अलॉट नहीं होनी चाहिए, ये कंडीशन भी है। अब फ्रेश से registration उन कैंडिडेट के लिए होगा जिन्होंने अभी तक registration नहीं किया है या जिनकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो गई है दूसरे राउंड में। अब चॉइस फिल आपको करनी है, चॉइस फिल दोबारा से करनी, fresh registration sorry fresh choice fill करनी है। उसके बाद में seat अलॉटमेंट होगा, दो ही कंडीशन होती है, अगर seat नहीं अलॉट होती है तो आप आगे की तैयारी करें या फिर स्टेट में कहीं देखें, और अगर आपको seat अलॉट हो जाती है उसके बाद आप ज्वाइन नहीं करते हैं तो उसके बाद आप एक साल यानी कि 2025 की नीट एग्जाम नहीं दे पाएँगे। अगर stray vacancy round में आपको seat अलॉट हो जाती है और उसको आप ज्वाइन नहीं कर सकते तो 2025 की नीट एग्जाम नहीं दे पाएँगे। अगर stray vacancy round में आपको seat अलॉट होगी, ज्वाइन करें और mbbs करें या bds करें या BSc Nursing करें वहां से। तो ये जानकारी मैंने आपको सारी सब कुछ समझा दी है इसके बारे में, जो चेंजेस थे उसके बारे में भी बता दिया है और ये भी बता दिया है कि Counseling प्रोसेस क्या रहेगा आगे का जो 2024 का इस साल के लिए। फिर भी अगर MCC ने कोई इसमें अपडेट किया या रिवाइज्ड इंफॉर्मेशन बुलेटिन डाला या फिर इसमें कोई चेंज किया तो मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा इसमें जैसे ही इसमें कोई चेंज होगी। अगर आप Counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो MCC, state quota, ayush, veterinary, इन सब के बारे में हमारी बुक अवेलेबल है। इसमें 2024 के लिए चॉइस लिस्ट दे रखी है, उसके अकॉर्डिंग आप चॉइस कर सकते हैं और इसमें कट ऑफ दे रखी है जिसके मुताबिक आप देख सकते हैं आपको कौन सी कॉलेज मिल सकती है, उसके अकॉर्डिंग आप चॉइस फिल भी कर सकते हैं। ऐसे ही स्टेट की बुक में है, सभी स्टेट के बारे में हमने जानकारी दे रखी है, पूरी की पूरी यही इंफॉर्मेशन है। बॉन्ड वगैरह के बारे में जानकारी है, कॉलेज वगैरह के बारे में, seat fees वगैरह सब कुछ इसमें सारी जानकारियां दे रखी है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मैं इस लिंक, लिंक दिया गया है इस बुक का, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे तो एक बार हम आपसे संपर्क कर लेंगे। आप हमारे इस वेबसाइट से www.chopraeducation.in से भी इनको डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे ही Counseling के बारे में और अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नई वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।